नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में, जहां आप पाते हैं दवाइयों से जुड़ी जानकारी और हेल्थ से जुड़ी जानकारी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक medicine का कॉम्बिनेशन है tramadol and paracetamol tablet के बारे में बात करेंगे। ये जो कॉम्बिनेशन है दोस्तों, जब आप इसे मेडिकल स्टोर पे ख़रीदने जाएंगे तो आपको कुछ दूसरे नामों से मिलेगा जिसे ब्रांड नेम कहते हैं। जैसे कि दोस्तों ये मार्केट में आपको कैलपॉल टी के नाम से मिलेगी टैबलेट, और दोस्तों ये डोलोनेट के नाम से भी मार्केट में अवेलेबल है, ख़रीद सकते हैं आप। ultracet tablet के नेम से भी ये मेडिकल स्टोर पे आती है, और भी इसके कई सारे ब्रांड नेम मार्केट में अवेलेबल हैं, आप अपने हिसाब से इसको परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात करें अगर हम इसमें जो paracetamol डाला गया है वह है दोस्तों 325 mg, और ये जो paracetamol है ये एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक। एनाल्जेसिक का मतलब होता है दर्द को कम करने वाली टैबलेट, एंटीपायरेटिक का मतलब होता है वो टैबलेट जो बुखार को कम करती है। तो दोस्तों इसमें दोनों प्रकार की प्रॉपर्टी पाई जाती हैं, एक तो ये दर्द को भी कम करती है, दूसरा फीवर मतलब बुखार को भी ये कम करती है। और दोस्तों जो tramadol है इस, इस कॉम्बिनेशन में 37.5 mg tramadol पड़ा हुआ है। और दोस्तों ये जो tramadol है ये ओपिऑइड एनाल्जेसिक क्लास के medicine होती है। इसका मतलब ये होता है दोस्तों वो दवाइयाँ जो दर्द को कम करती हैं उन्हें ओपिऑइड एनाल्जेसिक कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके उपयोग के बारे में। तो दोस्तों इस कॉम्बिनेशन का उपयोग मुख्य रूप से चाहे हल्का फुल्का दर्द हो या फिर सीवियर पेन हो, मॉडरेट टू सीवियर पेन को ठीक करने के लिए किया जाता है। साथ ही अगर कोई मरीज है, उसके बुखार है, हाथ पैरों में दर्द बहुत ज़्यादा है, तब भी इस टैबलेट का उपयोग डॉक्टर करते हैं। और दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग मान लीजिए कोई मरीज है जिसके बहुत दिनों से दर्द हो रहा है शरीर में, क्रोनिक पेन जिसको बोलते हैं, उस कंडीशन में भी इसका उपयोग किया जाता है। घुटनों का दर्द हो गया, बैक पेन हो गया, अर्थराइटिस की समस्या हो गई। हालांकि अर्थराइटिस में डाइक्लोफिनेक दिया जाता है, लेकिन इसमें भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मरीज को रिकमेंड करते हैं। तो दोस्तों ये हो गए इसके उपयोग। हो सकता है इसके अलावा डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको अदर कंडीशन में रिकमेंड करे। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं उपयोग कैसे करना है। तो दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद में कर सकते हैं।
दोस्तों, ये जो टैबलेट है हर छः घंटे के बाद जिस हिसाब से मरीज को तकलीफ़ होती है उस हिसाब से इस टैबलेट का उपयोग करने की सलाह डॉक्टर देते हैं। बात करें कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो जैसे कि उल्टी लगना, उल्टी हो जाना, कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो जाना, वीकनेस, डिजनेस, चक्कर आना या फिर माउथ में, मुंह में सूखापन होना। ये समस्या सब में तो नहीं देखी जाती है, लेकिन कुछ मरीजों में ये समस्या देखी गई है। दोस्तों, ये बता दिए हमने आपको इसके साइड इफ़ेक्ट। हो सकता है इसके अलावा आपको इसका कोई अदर साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे तो घबराएं नहीं, तुरंत इसको लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें, वो आपका फर्दर ट्रीटमेंट करेंगे। बात करें दोस्तों कि सावधानियां क्या रखनी हैं, तो एल्कोहल के साथ में इस टैबलेट का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं या फिर जो महिलाएं बच्चे को दूध पिलाती हैं, उस केस में अपने डॉक्टर से एक बार सलाह लें, फिर इस टैबलेट का उपयोग करें। लीवर किडनी की गंभीर बीमारी होने पर भी इस टैबलेट का उपयोग अपने आप से ना करें। और इस दवाई से, इसमें जो दो दवाइयाँ डाली गई हैं paracetamol और tramadol, इनसे किसी प्रकार की एलर्जी है तब भी इस दवाई का उपयोग ना करें। तो दोस्तों, ये थी जानकारी tramadol and paracetamol tablet के कॉम्बिनेशन के बारे में। वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए simple pharmacy study को। Take care, bye.